चक्रवाती तूफान बिपरजॉय गुजरात के तट से टकराने के बाद तटीय जिलों में तेज हवाओं के साथ भारी बारिश का दौर जारी है। मौसम विभाग के अनुसार तूफान के आज दक्षिणी राजस्थान में प्रवेश के साथ ही प्रशासन अलर्ट हो गया है। बाड़मेर और जालौर में रेड अलर्ट है। जैसलमेर, बाड़मेर और सिरोही में तेज हवाओं के साथ बरसात हो रही है। मौसम विभाग के अनुसार चक्रवात दक्षिण राजस्थान में प्रवेश के साथ ही डीप डिप्रेशन में बदल जाएगा। इससे होने वाले नुकसान को कम करने और किसी भी तरह की कोई जानहानि ना हो, इसको लेकर प्रशासन ने तैयारियां पुख्ता कर ली हैं।
के साथ आज गुजरात से राजस्थान की सीमा में प्रवेश करने की संभावना है। जयपुर के मौसम विभाग ने बाड़मेर और जालौर जिलों में तेज हवाओं के साथ अत्यधिक भारी वर्षा का रेड अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की चेतावनी को देखते हुए आपदा प्रबंधन विभाग ने सभी संबंधित जिलों को अलर्ट कर दिया है। कई जिलों में कर्मचारियों की छुट्टियाँ रद्द कर दी गई हैं और उन्हें मुख्यालय पर रहने के निर्देश दिए गए हैं। सात जिलों में एसडीआरएफ जबकि अजमेर में एनडीआरएफ की टीम तैनात की गई है। सभी जिलों में कंट्रोल रूम स्थापित किए गए हैं। आपदा प्रबंधन विभाग सेना और वायुसेना के साथ भी लगातार संपर्क में है। नागरिकों को घर पर रहने की सलाह दी गई है।